Hello guys, welcome to Techky Yasser YouTube channel. And guys ये हमारे पास में Realme C30s smartphone का इंडियन रिटेल यूनिट का बॉक्स। आज के स्टूडियो में करेंगे यहाँ पर इसके अनबॉक्सिंग एंड मेरे फर्स्ट इंप्रेशन आप लोग के साथ में शेयर करने वाला हूँ। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। कुछ इस तरीके का आपको बॉक्स देखने को मिलता है Realme C30s smartphone के इंडियन यूनिट का। बैक में अगर आप देखोगे कुछ स्पेसिफिकेशन वगैरह मेंशन कर गए, एज वेल एज हमारे पास में ब्लू कलर 464 वाला वेरिएंट। चलिए जल्दी से इसे अनबॉक्स कर लेते हैं, देख लेते हैं हमें एग्जैक्टली में क्या कुछ कंटेंट देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले तो आपको टिपिकल Realme का कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है। इसके अंदर अगर आप देखोगे मैनुअल्स वगैरह यहाँ पर दिए गए, आप देख सकते हो। इसके अलावा केस आपको देखने को नहीं मिलता है। साथ ही में सिम इजेक्टर पिन यहाँ पर दी गई है, तो इसे रख देते हैं हम फिलहाल के लिए यहाँ पर साइड में। इसके अलावा हमारा मेन डिवाइस जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो ब्लू कलर में, इसके बारे में बाद में बात करेंगे। उसके अलावा अगर हम देखें अंदर तो यहाँ पर आपको एक चार्जर देखने को मिल जाता है, Realme ब्रांडेड है, 5 वोल्ट 2 एम्पियर के साथ में आपको देखने को मिलता है, मतलब 10 वॉट का नॉर्मल चार्जर यहाँ पर दिया गया है। साथ ही में अगर आप देखोगे तो माइक्रो यूएसबी वाला केबल मिलता है। टाइप सी Realme ने नहीं दिया 2022 में भी, क्योंकि मेरे हिसाब से टाइप सी यहाँ पर होना चाहिए था। तो ये कुछ आपको बॉक्स कंटेंट देखने को मिलेंगे Realme C30s smartphone के इंडियन रिटेल यूनिट में। ये हमारा मेन डिवाइस कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलता है। चलिए जल्दी से इसके first look and physical overview के बारे में बता देता हूँ। देखने में फोन मतलब काफी जबरदस्त है एंड क्योंकि ये मैं लॉन्च से पहले यहाँ पर शूट करो तो मुझे एग्जैक्टली मैं प्राइस पॉइंट का आइडिया नहीं है। जल्दी से सबसे पहले तो फर्स्ट लुक आपको बताऊं, दिखने में कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलता है। बैक में देखोगे सिंगल कैमरा है, Realme की ब्रांडिंग है, आप देख सकते हो बीच में टेक्सचर दिया गया है। दिखने में फोन काफी जबरदस्त है, बजट के हिसाब से one of the best looking smartphone है अगर ये छह हजार रुपए के आसपास आता है तो। साथ ही में यहाँ पर आप देखोगे बॉक्सी टाइप का डिजाइन यहाँ पर दिया गया है। तो ओवरऑल लुक्स के मामले में इन हैंड फील ये फोन का मुझे पर्सनली काफी जबरदस्त लग रहा है। साथ ही में चलिए जल्दी से इसके फिजिकल ओवरव्यू के बारे में बता देता हूँ। फ्रंट में यहाँ पर आपको 6.5 इंच का एक वाटर ड्रॉप नॉच के साथ में एक एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाला एक आईपीएस डिस्प्ले मिल जाता है। बैक में अगर आप देखोगे डिजाइन कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलता है। Realme की ब्रांडिंग है, 8 मेगापिक्सल का कैमरा वगैरह दिया गया है। राइट साइड की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको वॉल्यूम अप एंड डाउन का बटन मिल जाता है, पावर ऑन एंड ऑफ का बटन है यहाँ पर, साथ में आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाता है। लेफ्ट साइड में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको सिम ट्रे देखने को मिल जाती है। जल्दी से इसका कॉन्फ़िगरेशन हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो यहाँ पर आपको ट्रिपल कार्ड स्लॉट देखने को मिलता है, जो कि हर एक बजट फोन में मेरे हिसाब से यहाँ पर होना चाहिए। इसके अलावा अगर हम बॉटम में देखें तो यहाँ पर आपको 3.5 हेडफोन जैक का support, main microphone, micro USB port मिल जाता है। टाइप सी मेरे हिसाब से होना चाहिए था, 2022 चल रहा है। साथ ही में स्पीकर यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, साथ ही में ऊपर आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। तो चलिए जल्दी से मैं यहाँ पर डिवाइस को बूटअप कर लेता हूँ, जब तक कि आप यहाँ पर साइड पर से स्पेसिफिकेशन देखो, then कुछ टाइम के लिए फोन को इस्तेमाल करता हूँ, then अपने फर्स्ट इंप्रेशन जो आप लोग के साथ में शेयर कर दूंगा। तो गाइस फाइनली यहाँ पर ये डिवाइस को मैंने कुछ टाइम के लिए इस्तेमाल करो, अपने फर्स्ट इंप्रेशन जो आप लोग के साथ में शेयर कर देता हूँ। सबसे पहले बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के first look in hand feel के बारे में। तो दिखने में फोन काफी जबरदस्त है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता है कि छह सात हजार रुपए का स्मार्टफोन यहाँ पर ये रहने वाला है। तो build quality, design wise and आप बोल सकते हो इन हैंड फील के हिसाब से Realme ने काफी बढ़िया काम करा है। साथ ही में अगर हम बात करें डिस्प्ले के बारे में तो यहाँ पर अगेन आपको 6.5 इंच का एक वाटर ड्रॉप नॉच वाला डिस्प्ले मिलता है। 720p वाला डिस्प्ले आईपीएस पैनल है, 60 हर्ट्ज पे काम करता है। नॉर्मल बजट में जो आपको डिस्प्ले मिलता है सेम उसी तरीके का देखने को मिलता है। बेजल्स की अगर हम बात करें, आप देख सकते हो अच्छे खासे बेजल्स देखने को मिलता है जो कि बजट में मिलते ही है। तो कुछ इस तरीके का आपको डिस्प्ले यहाँ पर दिया गया है। साथ ही में अगर हम बात करें यूआई की, तो यहाँ पर कुछ इस तरीके का आपको Realme यूआई देखने को मिलता है। ब्लोटवेयर्स की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो यहाँ पर ब्लोटवेयर है, मतलब बहुत ज्यादा भी नहीं है, पांच छह एप्लीकेशन है। फॉर एन एग्जाम्पल यहाँ पर जोश एप्लीकेशन है, अगर आप इसको अनइंस्टॉल करना है तो डेफिनेटली आप यहाँ पर से जाके कर सकते हो। तो जी हाँ, आपको स्टोरेज थोड़ी बहुत यहाँ पर से बच जाएगी। अब मैं सेटिंग्स में चल के आपको जल्दी से Android version and out of the box storage वगैरह के बारे में बता देता हूँ। सबसे पहले स्टोरेज देख लेते हैं। मेरे पास में सिक्सटी फोर जी बी वाला वेरिएंट एंड यहाँ पर ऑलरेडी 9.7 जीबी यहाँ पर यूज्ड है, तो अराउंड फिफ्टी फोर जीबी के आसपास आउट ऑफ the box आपको स्टोरेज मिलेगा सिक्सटी फोर जीबी वाले वेरिएंट में। इसके अलावा अगर हम यहाँ पर सेटिंग्स में अबाउट फोन में अगर हम जाते हैं तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो Realme C30s smartphone है, साथ ही में Realme का आपको गो एडिशन मतलब ये लाइटर वाला आपको यूआई देखने को मिलता है, साथ ही में Android 12 out of the box मिलता है, जो कि अगेन काफी बढ़िया बात है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर ये स्मार्टफोन की सिक्योरिटी के बारे में, मतलब आपको यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिल जाता है, फेस अनलॉक भी मिल जाता है। जल्दी से हम इसकी स्पीड टेस्ट कर लेते हैं। मैंने अपने राइट थंब को यहाँ पर रजिस्टर करो, आप देख सकते हो यहाँ पर tap unlock, tap unlock, tap unlock. तो फिंगरप्रिंट स्कैनर की स्पीड मुझे काफ़ी डिसेंट लगी। अब फेस अनलॉक देख लो आप, मैंने ये वाली फिंगर रजिस्टर नहीं करा हूँ, इसे रख देते हैं साइड में, आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का मिलता है। अब मैं अपने फेस के पास लाता हूँ, टैप अनलॉक, टैप अनलॉक। तो fingerprint scanner as well as face unlock की स्पीड मुझे बजट के हिसाब से काफी सही लगी है। तो गाइस अब बात कर लेते हैं यहाँ पर इसके डिस्प्ले क्वालिटी के बारे में। तो यहाँ पर आपको 6.5 इंच का डिस्प्ले मिलता है। यूट्यूब पे एक वीडियो प्ले करके मैं आपको बता देता हूँ, जिसके आप यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरीके का आपको डिस्प्ले का एक्सपीरियंस मिलेगा। डिस्प्ले बजट के हिसाब से मुझे काफी सही लग रहा है। जो कलर्स वगैरह अच्छे खासे पंची आ रहे हैं, आप सेटिंग्स में जाके सेचुरेटेड कर सकते हो, जिसके आप यहाँ पर देख सकते हो। तो बजट के हिसाब से यहाँ पर डिस्प्ले की क्वालिटी मुझे पर्सनली सही लगी है। सो गाइस अब चेक कर लेते हैं यहाँ पर इसकी ऑडियो क्वालिटी को। तो यहाँ पर आपको बॉटम फायरिंग सिंगल स्पीकर यहाँ पर दिया गया है। मैं यूट्यूब पे एक ऑडियो यहाँ पर प्ले करता हूँ, आप यहाँ पर माइक से सुन लो। गाइज मुझे पता नहीं कि आपको यहाँ पर ओवरऑल यहाँ पर ऑडियो क्वालिटी माइक में कैसी कैप्चर करा है, बट ओवरऑल अगर आप प्राइस पॉइंट के हिसाब से देखोगे मैं बोलूँगा बहुत अच्छी भी नहीं है, बहुत बेकार भी नहीं है, डिसेंट है, बहुत ज़्यादा लाउड भी नहीं है, बहुत कम भी नहीं है, तो एक एवरेज स्पीकर यहाँ पर मैं इसे कह सकता हूँ। तो गाइज अब बात कर लेते हैं यहाँ पर इसकी परफॉर्मेंस के बारे में। तो यहाँ पर आपको यूनिसॉक का nine eight six three A वाली चिपसेट मिलती है, जो कि एक ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है, बिल्कुल एंट्री लेवल वाला आप बोल सकते हो चिपसेट है। वन लाख के अराउंड आपको एन टू स्कोर देखने को मिलता है। तो ज्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखना, ये स्पेशली उन लोग के लिए चिपसेट है जो कि बटन वाले से एंड्रॉइड फोन में स्विच करे गो एडिशन में।
उन लोग यहाँ पर आप बोल सकते हो यूज कर सकते हैं। गेमिंग की बात करें, नॉर्मल आप सबवे सर्फर ऐसे टाइप के लाइव जो कैंडी क्रश वगैरह गेम आता है आप खेल सकते हो। एंड अभी इनिशियल टेस्टिंग में मुझे इतना लैग वगैरह देखने को नहीं मिला। हाँ, माइनर से फ्रेम ड्रॉप्स कभी कभार देखने को मिल जाते हैं। तो बिल्कुल एक एंट्री लेवल आप बोल सकते हो चिपसेट है, ज्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखना।
तो गाइस अब बात
बात कर लेते हैं यहाँ पर इसके कैमरास के बारे में। तो यहाँ पर सिंगल कैमरा आपको मिलता है 8 मेगापिक्सल का, जबकि सेल्फी कैमरा यहाँ पर आपको 5 मेगापिक्सल का दिया गया है। चलिए जल्दी से मैं आपको कैमरा यूआई बता देता हूँ। बिल्कुल से स्टॉक टाइप का आपको देखने को मिलता है। बैक कैमरे से देखोगे नॉर्मल आपको Realme की सेटिंग्स वगैरह देखने को मिलती है। वीडियो में अगर आप जाओगे सेटिंग्स में जाके देखते हो तो मैक्स आप जो है टेन एटी पी तक के वीडियो शूट कर पाओगे थर्टी एफ पी एस पे, जो कि काफी बढ़िया बात है बजट के हिसाब से। साथ ही में सेल्फी कैमरे से अगर हम वीडियो देखें तो यहाँ पर आप मैक्स जो है seven twenty P at thirty F P S की रिकॉर्डिंग कर पाओगे। इसके अलावा यहाँ पर आपको जो नॉर्मल सेटिंग्स है, फोटोज, पोर्ट्रेट मोड, मोर में अगर आप जाओगे तो नॉर्मल जो बेसिक से फोन में आपको सेटिंग्स मिलती है वो सारी चीजें यहाँ पर दी गई है। गाइस अब बात कर लेते हैं यहाँ पर इसकी पिक्चर क्वालिटी के बारे में। तो मैंने इनिशियल इंप्रेशन के लिए कुछ पिक्चर सैंपल्स लिया जिसके आप यहाँ पर देख सकते हो। डे लाइट के जो शॉट है मुझे पर्सनली काफी सही लगे, कलर्स वगैरह अच्छे खासे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं, जबकि इंडोर लाइटिंग कंडीशन में ठीक ठाक है, बजट के हिसाब से आपको काफी ग्रेन्स वगैरह देखने को मिलते हैं। जबकि सेल्फी कैमरे शॉट की अगर हम बात करें 5 मेगापिक्सल के हिसाब से डिसेंट सेल्फी आपको देखने को मिल जाती है। तो गाइस ये ओवरऑल यहाँ पर मैंने इनिशियल इंप्रेशन थे Realme C30s smartphone को लेके। वैसे गाइस आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, इसके अलावा ये स्मार्टफोन की रिगार्डिंग आपको कोई वीडियो देखना है, gaming review, full review, camera review, मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। सो होप कि हम सबको पसंद आई होगी। एंड गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगली किसी वीडियो में, जब तक के लिए thank you.